बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी मेज़बान निदा आसिफ। नाज़रीन, आपको बताएं जिस तरह से आप लोगों ने देखा कि कल बहुत बड़ा जो है लाहौर में जलसा किया गया मुस्लिम नून की जानिब से और उसके बाद जो है आज लाहौर से परसों किया था जलसा और उसके बाद आज जो है लाहौर से मरी जाने की भी तैयारी है। नवाज़ शरीफ साहब की उनके साथ मौजूद है मरियम नवाज़ साहब और बाकी दीगर भी पार्टी के सीनियर लोग भी उनके साथ मौजूद हैं जो इस वक्त रवाना हो चुके हैं मरी के लिए। तो इस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे और इसके साथ साथ आपको बताएं, जिस तरह से हमने देखा कि दो फ़ीसद जो है गैस की कीमतों में भी इजाफा देखने में, दो सौ फ़ीसद तो ये भी आ रहा है।
दो सौ फीसद।
मतलब हम गैस का जो बिल था वो सबसे ज़्यादा कम हुआ करता था, लेकिन अब गैस की कीमतों में भी बड़ा इजाफा देखने में आ रहा है। तो एक जानिब जो है थोड़ा सा रिलीफ मिलता है, लेकिन फिर जो है आवाम को दोबारा से जो है मुश्किलात में डाल दिया जाता है। तो इस हवाले से गुफ्तगू करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो से हमें ज्वाइन किया है जमात इस्लामी से ज़फ़र खान साहब और एम के पाकिस्तान से हमारे साथ मौजूद है खालिद सुल्तान साहब। खुश आमदीद कहूँगी आप लोगों को प्रोग्राम में। आ, सर मैं पहले आपसे ही चाहूँगी आप प्रोग्राम को ज़ाहिर सी बात है जो दो टॉपिक्स हैं उन पर हम गुफ्तगू करते हैं। पहले तो नवाज़ शरीफ साहब के आमद और फिर उसके बाद जलसे और फिर दोबारा से उनका जो है वो एक बहुत बड़ा उनका जिस तरह से इस्तकबाल किया गया पूरे लाहौर की आवाम ने, इस्लामाबाद के बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने उनको वेलकम किया था। फिर उसके बाद जो है परसों उन्होंने जलसा किया और आज जो है वो मरी के लिए रवाना हो गया। आप क्या समझते हैं?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका। देखें, पाकिस्तान की सियासत तो पचहत्तर साल से इसी तरह से चल रही है, आपके सामने है कि अब मियाँ साहब गए थे और जो है वो बहरहाल फिर जो है वो चार साल बाद वापस आए हैं और इनकी वापसी के लिए जो है वो शहबाज शरीफ साहब ने और उनकी टीम ने बड़े यानी यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग भी बनाई है और बड़े पापड़ बेले हैं और उसके बाद उनकी जद्दोजहद के नतीजे में आज जो है मियाँ साहब पाकिस्तान जो है वापस भी आए हैं और फिर उनकी गिरफ़्तारी भी नहीं हुई और उनकी जो है गिरफ़्तारी से कबल ही ज़मानतें भी हुई और अब जो है वो जो साइन जो नज़र आ रहा है लोगों को वो ये कि आइंदा बारी जो है फिर नवाज़ शरीफ साहब की होगी और यानी जो एक तासुर जा रहा है इन सारी चीज़ों से लोगों के अंदर और जिस तरह से आते ही उन्होंने जलसा किया और सारा सिलसिला जो है वो रहा है।
जी। हम्म हम्म। हम्म। जद्दोजहद की है बड़ी। ठीक। जी। अच्छा।
तो मैं समझता ये हूँ कि इसमें जो है वो नवाज़ शरीफ साहब एक मंझे हुए सियासतदान ज़रूर हैं, लेकिन वो भी ऐसी गलतियाँ करते रहे हैं कि जिसके नतीजे में यहाँ मामलात जो है उनके बिगड़ते रहे हैं।
सही। हम्म।
लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने कभी भी मामलात को नो रिटर्न पॉइंट पे नहीं पहुँचने दिया।
ठीक।
जिस तरह से खान साहब जो है वो उनको भी माजी में जब लाया गया था तो यही सारी सूरत हाल नज़र आती थी और इससे ज़्यादा नज़र आती थी।
सही सही। हम्म हम्म।
लेकिन हुआ क्या कि फिर वो जो है अगर उनके मामलात जो है वो उनके साथ किसी ने दुश्मनी नहीं की, वो अपने पैर पे कुल्हाड़ी जो है उन्होंने एक तरह से देखा जाए तो खुद ही मारी।
जी। उनको फुल ग्राउंड दिया हुआ था खेलने के लिए।
हाँ, खुद ही उन्होंने अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारी और फिर वो do and die और नो रिटर्न पॉइंट के ऊपर जो है वो जो खान साहब को नहीं जाना चाहिए।
ठीक। सही। हम्म हम्म।
पाकिस्तान के अंदर तो सियासत इसी का नाम है कि सियासतदान कभी जेल में कभी रेल में, तो
ये बोलते हैं ये हमारा हुस्न है, ये सियासत की खूबसूरती है, ऐसा ही है।
ये ये जो है हाँ ये सिलसिला जो है वो चलता रहता है।
<laughs> अच्छा, मैं सुल्तान साहब से पूछूंगी जी, आप बात मुकम्मल कीजिए।
तो मैं बात कहना ये चाह रहा था कि इस मुल्क के अंदर जो है वो आप देखें कि ये मुल्क जो है इसकी ज़रूरत है कि यहाँ पर मेरिट पे फ़ैसले हों, ईमानदार और दयानतदार लोग जो है वो क़यादत जो है यहाँ पे लाई जाए और मुतवस्सित मुतवस्सित तबके की पार्टियों को जो है वो मौका दिया जाए और उसकी ज़रूरत है ताकि इस मुल्क के अंदर जो है वो करप्शन का ख़ात्मा हो, अकाउंटेबिलिटी हो सके, मेरिट पे फ़ैसले हो सके, मुल्क आगे की तरफ जो है वो तरक्की कर सके।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म। हम्म।
महंगाई और बेरोज़गारी के बोझ तले जो है वो आवाम पिस गई है, बहुत बुरी तरीके से पिस गई है। अब आप देखें कि पेट्रोल पर रिलीफ मिला था और जो है वो सोना और डॉलर और सारी चीज़ें नीचे जा रही थी।
हम्म।
स्टॉक एक्सचेंज भी आज अपनी बुलंद तरीन सतह के ऊपर है, लेकिन अब आप फिर वो गैस का कोड़ा बरसाने के लिए जो है अब सर्दियाँ आ रही हैं तो अब गैस का बोरान और गैस गैस का बिल और ये सारा सिलसिला, तो उसके नतीजे में फिर होता क्या है कि आवाम जो है ना उसको कोई एक तरफ से अगर कोई रिलीफ मिलता है तो दूसरी तरफ से उस रिलीफ को जो है वो वापस भी ले लिया जाता है और उसके नतीजे में आवाम वहीं की वहीं खड़ी रहती है, बल्कि उससे भी ज़्यादा बुरे हाल का जो है शिकार हो जाती है।
सही बात है। हम्म हम्म। दो सौ फीसद। हम्म। हम्म। सामना कर रही है, सही कहा, सही कह रहे हैं।
तो बस अब यह है कि देखते हैं क्या फ़ैसले जो है वो होते हैं। जो बड़ी पार्टियां हैं इनकी जो लीडरशिप है, आवाम तो पूरे तरीके से मायूस है, ख्वाह कोई भी हो, लेकिन होता यह है कि बस हमारे इस्टेब्लिशमेंट के पास भी ऑप्शन महदूद होते हैं और उसी के अंदर जो है फिर वो अपने फ़ैसले कर रहे होते हैं।
हम्म हम्म हम्म। सही।
जबकि होना ये चाहिए कि मुतवस्सित तबके से और नए लोगों को भी जो है यहाँ पर मौका दिया जाए और उन लोगों को भी जो है वो इक़्तिदार के हवाले से जो है वो आजमाया जाए ताकि मुल्क के अंदर कोई बेहतरी की जो किरण है।
मौका देना चाहिए। ठीक, गुंजाइश हो सके।
हाँ जी जी।
ठीक है, सही है। ज़फ़र साहब के पॉइंट्स मेरे पास आ चुके हैं। मैं खालिद सुल्तान साहब से भी जानने की कोशिश करूँगी। पहले तो हम इसी पे जानेंगे कि जो एक सियासतदान होता है वो जेलों में जाता है और फिर वापस आ जाता है, लेकिन ये भी कहा जाता है कि जो है पॉलिटिशियन के लिए जो है जेल में जाना है उसकी सियासत का हुस्न है। और उसके बाद दूसरा उन्होंने बहुत अच्छा पॉइंट ज़फ़र साहब ने यहाँ पे उठाया कि मेरिट पे फ़ैसला होना चाहिए, क्योंकि नवाज़ शरीफ साहब ने भी ख़ुद इस चीज़ का जिक्र किया और उन्होंने कहा कि जो हमारी एप्लीकेशंस है उनको दोबारा से मेरिट पे उसका जो है फ़ैसला होना चाहिए। जी खालिद सुल्तान साहब, क्या कहते हैं आप?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया आपका, आपने मदऊ किया। असल में बात यह है कि पाकिस्तान में कानून जो है वो मोम की नाक है, जो जो ताकतवर चाहता है उसको अपनी तरफ मोड़ लेता है।
सही। हम्म हम्म।
तो अगर कानून का यह हाल होगा तो बकाया मुल्क का हाल भी उसी उसी की तनाजुर में आप देख लें, पूरे मुल्क का उसी तनाजुर में हाल है कि एक तरफ जो है वो वो लोग हैं जो जैसे एम क्यू एम के रहनुमाओं पर आप देखेंगे तालियां बजाने का केस, तकरीर सुनने का केस और खड़े होने का केस और बैठने का केस ये बने हुए हैं और वो चल रहे हैं जो है ए टी सी में चल रहे हैं।
जी। हम्म। सही।
और एक तरफ वो है कि जिसको पे नज़र करम हो जाती है उसके केस जो है बीस बीस मिनट में सुन लिए जाते हैं, ख्वाह वो इमरान खान साहब हो चाहे वो शहबाज नवाज़ शरीफ साहब हो।
जी।
गो के नवाज़ शरीफ साहब आए हैं, हम उनको welcome करते हैं कि वो उनका मुल्क है, हर सियासतदान को यहाँ हासिल होना चाहिए, वो अपने मुल्क में रहे और सियासत करे और आवाम को मौका मिले कि वो उसको मुस्तरद करें या मुंतखब करें।
हम्म हम्म। हम्म।
लेकिन यहाँ पे तो अजीब गरीब चीज़ें चल रही हैं। जिस चीज़ को जेल में जाने को आप हुस्न कह रही हैं सियासत का, मैं तो इसको बदनुमा चेहरा कहता हूँ सियासत का, कि यहाँ पे किसी को नहीं पता होता कि वो क्यों जेल जा रहा है और क्यों छूट के आ रहा है।
अच्छा, सही। हम्म हम्म। सही। जैसा भी आपने बताया तालियां बजाने का, खड़े होने का केसेस, <laughs> ये पता ही नहीं है कि हम खड़े कब हुए, तालियां कब बजाई है।
मामलात को वही तो कह रहा हूँ ना, तो इस तरह इस तरह जी हाँ, इस तरह मुल्क नहीं चला करते, मुल्क चला करते हैं एतदाल से, सूझबूझ से, समझदारी से, अवाम की मोहब्बत से, अवाम के लिए खिदमत के जज्बे से, किसी प्रोग्राम से।
<laughs> सही। हम्म हम्म।
असल में किसी भी सियासी जमात के बाद आप देखिए कोई वाज़ेह प्रोग्राम नहीं नज़र आता।
हम्म।
पूरी दुनिया में सियासी जमातें अपने प्रोग्राम के तहत आती हैं, अवाम के सामने पेश करती हैं और अगर वो उसको इख्तियार में आकर उस पर अमल करते हैं तो अवाम उसको फिर दोबारा मुंतखब करते हैं, और अगर वो अपने प्रोग्राम में फ़ेल हो जाते हैं तो फिर अवाम उसको मुस्तरद कर देते हैं।
हम्म। सही।
ये अवाम का हक़ होता है और यही सियासत का उसूल है और होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
लेकिन हमारे यहाँ तो ये होता है कि हुकूमत चलती हुई हुकूमत को किसी वक्त भी गिराने की कोशिश शुरू हो जाती है और दूसरे को लाने की कोशिश होती है।
हम्म।
मुसलसल एक ऐसा साइकिल चल रहा है जिससे मुल्क में जो है वो इस्तेहकाम आ, नहीं नहीं आ पा रहा, ना सियासत में इस्तेहकाम है, ना आवाम में एतमाद है, ना इकनॉमी जो है वो जो है वो स्टेबल हो पा रही है, और बल्कि बद से बदतर हालात होते जा रहे हैं।
हम्म। स्टेबल हो रही, हाँ।
लोग एक दूसरे से दूर होते जा रहे हैं, लोग नान जुमे को तरस रहे हैं, खाने पीने के अशिया को तरस रहे हैं, एनर्जी को तरस रहे हैं। पेट्रोल की कीमत गो के अब कहा गया कि तकरीबन अड़तालीस रुपये कम हुई है एक महीने में, लेकिन उससे पहले बढ़ाई कितनी गई।
जी। बिल्कुल।
इसी तरह गैस की सूरत हाल है, छः सौ फ़ीसद दो सालों में गैस के प्राइसेस तकरीबन बढ़ चुके हैं। मतलब एक चीज़ जो हमारी कुदरत ने हमें अता की है इस मुल्क को, जो पूरी दुनिया में इस तरह मौजूद नहीं है हर मुल्क में, और वो एक सस्ती जो है वो ईंधन के तौर पे भी इस्तेमाल हो रही थी, फर्टिलाइज़र में भी इस्तेमाल हो रही थी, तो वो उस पर सिर्फ चंद हज़ार लोग जो इस मुल्क पर काबिज़ है उनके लिए कर्ज़े लिए जाते हैं। आईएमएफ से कर्ज़े जो है आम आवाम के लिए नहीं लिए जाते।
हम्म।
आवाम कर्जा लेने के बाद तो हमारे यहाँ चीज़ और महंगी हो जाती है।
सही बात है।
मतलब इमरान खान साहब ने आईएमएफ से मुआहिदा किया, महंगाई आ गई, उन्होंने स्टेट बैंक गिरवी रख दिया।
हम्म।
फिर उन्होंने अपनी सियासत चमकाने के लिए कि उनको लग रहा था कि उनकी जो है वो सियासत फेल हो रही है और नाकामी की तरफ जा रहे हैं और दूसरे लोगों को हुकूमत मिल जाएगी, दूसरे लोगों को हुकूमत में आ जाएगी, अपोजिशन हुकूमत में आ जाएगी, तो उन्होंने आईएमएफ से मुआहिदा तोड़ दिया, जिसके नतीजे में आने वाली हुकूमत को इतनी बड़ी मुश्किल में फंस गई कि वो उसको उसके बाद कोई चारा नहीं था, फिर दोबारा आईएमएफ के पास जाओ।
हम्म। सही। हम्म।
जिस तरह फिर आईएमएफ के पास जिन शराइत पे गए हैं वो बदतरीन शराइत थी, जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तान और टर्मोइल में चला गया और इकनॉमिकली क्राइसिस में चला गया।
हम्म हम्म।
पाकिस्तान की आवाम उसको मुझे लग रहा है कि शायद दो चार पाँच साल नहीं, शायद हमें सदियों तक भुगतना सदियों तक भुगतना पड़ेगा, उसके इतने असरात हैं।
एक दो साल। अच्छा अच्छा, नहीं, सही, ठीक।
तो पाकिस्तान इतने बड़े कर्जे में डूब चुका है और इतने सूद, सिर्फ सूद आप सुन लेंगी, पाकिस्तान को जो हर साल अदा करना है वो तकरीबन आठ हज़ार अरब रुपए जो सिर्फ सूद की मद में अदा करना है, असल कर्जा नहीं है ये। तो यही दो चीज़ें सिर्फ पाकिस्तान को अट्ठारह एक हज़ार अरब रुपया देना होता है आईपीपीस का, चाहे आप बिजली इस्तेमाल करें ना करें।
हम्म।
ये आपको पता है क्या मुआहिदा है जो बेनज़ीर साहब ने ला के मरवाया था, पाकिस्तान आईपीपीस को लेके आई थी, जिस सब पाकिस्तान में बिजली एक से डेढ़ रुपये यूनिट हुआ करती थी, सात रुपये कुछ पैसे का उन्होंने मुआहिदा किया था, और आज जो है वो अब चौंसठ पैंसठ रुपये और हर दो महीने बाद बिजली का कीमत कराची में बढ़ा दी जाती है दो ढाई सौ रुपये।
हम्म। बेनज़ीर साहिबा अपने दौर में लेके आए।
ये बेनज़ीर साहब अपने दूसरे दौर में आईपीपीस को लेके आई थी और बड़े धड़ल्ले जहाज़ में बिठा के लाई थी, और पाकिस्तान ने कौम पर एहसान किया कि डेढ़ रुपये वाली बिजली हमें सात रुपये से ज़्यादा पैसों में मिलने लगी थी।
अच्छा, ठीक है।
इसी तरह इमरान खान साहब ने जो आईएमएफ से मुआहिदा किया, उन्होंने स्टेट बैंक को गिरवी रख दिया।
हम्म हम्म।
फिर शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने जिस तरह फिर उन्होंने इमरान खान ने जो मुआहिदा तोड़ा उसका ताकि अगली हुकूमत को और कड़ी शराइत पे, यानी कि ये हमारी सियासतदानों अपने इख्तिदार की खातिर जो इनकी मोहब्बत है अपने मुल्क से अपने अवाम से, वो इसको आया होती है। हमारे लोग, आम लोग, अवाम जो है वो सिर्फ नारों के पीछे, शख्सियात के पीछे चल रही है।
सही।
मैं अपने अवाम से दरख्वास्त करता हूँ, आप बहुत जफ़ाकश हैं, बहुत अच्छे लोग हैं, बड़ी मेहनती हैं, अपने मुल्क से मोहब्बत करते हैं, अपने लोगों से मोहब्बत करते हैं, आपस में मोहब्बत करते हैं, लेकिन अपने आप से मोहब्बत नहीं करते। सिर्फ सियासतदानों के नारों के ऊपर, झूठे नारों के ऊपर खड़े होते हैं, घरों से निकलते हैं और जो है वो अपने वोट को जो है वो जन जज्बाती नारों के बस बेच देते हैं।
तो फिर क्या कर सकते हैं?
और उसके उसके ना ऑप्शन है, ऑप्शन है अपने में से क़यादत निकाल।
ऑप्शंस भी तो नहीं है ना कोई, क्या ऑप्शन है?
जो एम क्यू एम ने गुज़िश्ता अड़तीस साल से करके दिखा रही है, मुसलसल करके दिखा रही है, सत्तासी के इलेक्शन से लेके आज तक जितने इलेक्शन हुए हैं, यही हमारा नज़रिया, और जिसके जिसकी वजह से हमारे खिलाफ मुसलसल ऑपरेशन होते हैं।
सुल्तान खालिद सुल्तान साहब, आवाम तो फिर ज़ाहिर सी बात है आप लोगों से भी सवालात करती है ना, पूछती है ये आप लोगों से भी पूछती है कि भाई जब आप लोगों ने दो दो टेन्योर्स आप लोगों के पास रहे, मतलब एक पीडीएम के और एक जो है पीटीआई की हुकूमत में आप लोगों के पास टाइम था, आप लोग ठीक है अगर पीटीआई से नहीं आप लोगों के मामला तय हो पा रहे थे तो आप लोगों ने पीडीएम की हुकूमत के साथ जो आप लोगों ने इत्तेहाद किया तो उसी में कुछ करके दिखा देते, उससे भी नहीं किया।
अपने अंदर से क़यादत निकालनी पड़ेगी। देखिए हमने देखिए हमारे दो मिनिस्टर थे, दोनों की कारकर्दगी चेक कर लें।
हम्म
हमारे आईटी मिनिस्टर ने एक अरब से उसको ढाई एक अरब डॉलर से ढाई अरब डॉलर तक, और प्लान ये है कि आइंदा हम पाँच साल में इसको दस बिलियन डॉलर तक एक्सपोर्ट को आईटी की पहुंचा देंगे।
ठीक है।
हमने अपने शोबे में इसी तरह जो शिप पोर्ट शिपिंग की हमारी मिनिस्टर हमारे फैसल सवारी के पास है, उनकी कारकर्दगी आप चाहिए। दो मिनिस्टर थे, हम हुकूमत नहीं थे, हम तो हुकूमत में जानते बूझते कि ये ये मुश्किल में फंसी हुई हुकूमत है, पाकिस्तान को बचाने के लिए अपनी सियासत कुर्बान करने के लिए हम आए।
हम्म हम्म
हमें मालूम था कि हमें सियासी तौर पर बहुत नुकसान हो सकता है, लेकिन हमारे नज़दीक तो पाकिस्तान सबसे अहम है।
हम्म हम्म
हमारा मुल्क सलामत होगा, ये आगे बढ़ेगा और इसकी इकनॉमी बेहतर होगी, तो हमने इसलिए इस, इस पर हुकूमत का, इमरान खान साहब को भी हम अब देखिए, हम किसी भी हुकूमत में रहे हों, ऐसा कभी भी नहीं हुआ।
हम्म
हमने कई दफ़ा हुकूमतें छोड़ी इसी बुनियाद पे कि जो मुआहिदे हमसे किए गए थे, जो अवाम की फलाह बहबूद के वादे किए गए थे, वो उसको पूरा करने नाकाम रही थी। तो हमने उसको, तो हम यही कह रहे हैं इस वक्त हल जो है वो मुत्तहिदा पाकिस्तान की तरह हम अभी फ़िलहाल तो हम सिंध की शहरी इलाकों की बड़ी पार्टी, हालांकि 2010-11 में हम पूरे पाकिस्तान में तकरीबन हम पेनिट्रेट कर गए थे, हमारी सियासत को लोग समझ रहे थे और बड़ी तेज़ी से शामिल हो रहे थे, लेकिन फिर उसके बाद फिर हमारे पास ऑपरेशन मुसल्लत कर दिया जाता है।
सही। जी। हम्म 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 जब काम करने जा रहे होते हैं।
इस वजह के आ, जी जी अब जब आगे बढ़ रहे होते हैं तो हम पूरे पाकिस्तान में अपने नज़रिया फैला रहे होते हैं कि आम नौजवान, गरीब आदमी, मुतवस्सित तबके के लोग मुतवज्जह हो रहे होते हैं एम क्यू एम की तरफ, तो उस वक्त जो है वो जो वो हमारे पे ऑपरेशन मुसल्लत किया जाता है, जिसके नतीजे में हम फिर वापस सिमट के अपने सिंध के शहरी इलाकों तक महदूद हो जाते हैं।
सही। सही।
मैं तमाम हुक्काम बाला से भी, जो मुक़्तदरा हैं हमारे, उनसे भी, अदलियत से भी और सियासतदानों से भी सबसे इल्तमास करता हूँ कि नौजवान क़यादत को आगे लाएँ, समझदार अपने प्रोग्राम पेश करें, पाकिस्तान को बेहतर करने का प्रोग्राम पेश करें, ताकि वो लोग आके क़यादत संभालें कि जिनके मसाइल हैं।
सही। सही। ठीक है। हम्म हम्म।
मतलब सनतकार भी आए हैं, लेकिन सनतकार उतने ही आए जितना उन, उनकी तादाद है, वो मज़दूर की नुमाइंदगी नहीं कर सकते।
हम्म।
इसी तरह वडेरे जो है, जागीरदार जो है, वो आम किसान की जो है वो नुमाइंदगी नहीं कर सकते।
नुमाइंदगी नहीं कर सही।
तो आम लोगों में से और आम आवाम से मेरी दरख्वास्त है कि वो अपने अंदर से क़यादत, और एम क्यू एम भी नज़रिया, एम क्यू एम नहीं चाहती कि एम क्यू का लीडर कराची से जाके वहाँ वहाँ का लीडर बने।
ठीक है।
एम क्यू एम ये चाहती है कि वहाँ का नौजवान उठे, और जिस बलूचिस्तान का नौजवान उठे, पंजाब का नौजवान उठे, के पी के का नौजवान उठे, कश्मीर का नौजवान उठे और इंटीरियर सिंध का नौजवान उठे और वो क़यादत पैदा करे। और क्योंकि जिनके मसाइल हैं, जब तक वो इख्तियार नहीं आएंगे पाकिस्तान की तकदीर नहीं बदलेगी।
ठीक है। सही बात है, बिल्कुल ये बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं ज़फ़र साहब।
देखिए, मैं तो इस हवाले से ये कहना चाहता हूँ कि आप देखें कि ये तो हमेशा इक़्तिदार में रहे ना, अभी इमरान खान के साथ भी थे, उसके बाद पीडीएम के साथ भी थे, उससे पहले भी जो है वो पीपल्स पार्टी के साथ भी रहे, नवाज शरीफ के साथ भी रहे, जो भी इक़्तिदार में आया उसके साथ रहें।
सही। बिल्कुल। हम्म। जी।
और इसी अरसे के अंदर सिंध के जो शहरी इलाके हैं वो देही इलाकों में तब्दील हो गए। चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर का मामला देख लें, तालीम का मामला देख लें, सेहत का मामला देख लें।
ठीक। हम्म।
अभी अब आईटी मिनिस्ट्री की बात कर रहे थे, मिनिस्ट्री तो इनके पास थी, लेकिन एक जो है वो बग़ैर किसी इक़्तिदार और हुकूमत के और बग़ैर मिनिस्ट्री के हाफिज़ नईम रहमान ने जिस तरह से जो है वो कराची के नौजवानों को आईटी के हवाले से प्रोग्राम दिया और जो है बनो काबिल प्रोग्राम, और उसके अंदर जो है वो एक लाख तलबा और तालिबात को बाग़ जिन्ना में जमा किया और वहाँ पर जो है उनको जो है मुख्तलिफ़ इदारे बनाकर उनके अंदर उन्हें ट्रेनिंग दी है।
बनो काबिल प्रोग्राम। जी। हम्म हम्म।
पहला जो है वो फ़ेज़ मुकम्मल हो गया है, सेकंड जो है वो बैच स्टार्ट हो गया है और अब वो फार्मासिस्ट के हवाले से भी जो है वो काम कर रहे हैं।
गुड।
तो अगर इस तरह के लोगों को अवाम चुनेगी, आगे लाएगी, उनका साथ देगी, तो वाक़तन जो उसके नतीजे में इस मुल्क के अंदर तब्दीली आएगी और ज़रूरत भी इसी की है।
सही।
अवाम का मामला सिर्फ इतना है कि वो जो है ना वो वो बेचारी जो है वो जब इलेक्शन का वक्त आता है तो उस वक्त जो है वो यानी कोई सही फ़ैसला इस तरह का कर लें कि जिसके नतीजे में जो उन्हीं के अंदर से लोग हों, उन्हीं की क़यादत हो और जिसको वो देख रहे हों कि वो कारकर्दगी का मुज़ाहिरा बग़ैर इक़्तिदार और हुकूमत के और मिनिस्ट्री के भी कर रहे हैं, तो अगर इनको इक़्तिदार और मिनिस्ट्री दे दी गई तो ये किस तरह से जो है हमारे मामलात को बेहतर कर देंगे।
लेकिन उस वक्त होता क्या है कि वो एक बिरयानी की प्लेट के ऊपर बिरादरी की बुनियाद पे, किसी फ़िरक़े की बुनियाद पे, किसी ज़बान और किसी जो है वो सूबाइयत की बुनियाद के ऊपर जो है भेड़ चाल के अंदर जो है वो बह जाते हैं और उनको उसके अंदर जो है वो लगा दिया जाता है ट्रक की बत्ती के पीछे, और बाद में फिर उनको अंदाज़ा होता है कि हमारे साथ तो धोखा हो गया।
हम्म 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 सही। तो सर यहाँ पे तो अलमिया यही है ना, मतलब इलेक्शन से पहले बड़े अच्छी अच्छी बातें हो रही होती है, इलेक्शन के बाद जब इक़्तिदार में आ जाते हैं तो फिर उसके बाद फिर तो आके तो सर पे रख ली जाती ना, ये तो अलमिया है।
और हाँ, और वही सब बाग दिखाए जा रहे होते हैं, ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया जा रहा होता है।
अच्छा, अभी जैसे अभी जिक्र कर रहे थे कि मतलब खालिद सुल्तान साहब के मतलब नए लोगों को मौका देना चाहिए, आपने भी इस चीज़ का जिक्र किया।
और
अच्छा, सभी इस चीज़ पे बहुत फोकस कर रहे हैं कि भाई नए लोगों को जो है सियासत में मौका देना चाहिए, लेकिन नए लोगों को मौका देने के बाद जो है जब नए लोगों जो है वो भी उनके रंग में ढल जाए तो फिर ऐसे पॉलिटिक्स का क्या फ़ायदा जिनको हम अभी तक वो कर रहे हैं, फिर नए लोग भी आके वही सब कुछ करना शुरू करते हैं। इससे बात करते हैं, लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, हमारे साथ रहें। Welcome back.
हाँ।
Break से पहले जैसे मैंने अपने आ, मतलब जाने से पहले मैंने जिक्र कर रही थी कि जो अभी जिक्र हो रहा था आ, कि नए लोगों को मौका देना चाहिए सियासत में, तो आप क्या समझते हैं ज़फ़र साहब कि नए लोग जब आएंगे सियासत में वो भी दूसरों के रंग में मिल जाएंगे? अभी ऑफ the camp बात हो रही थी कि वो भी जो है काले नमक की तरह <laughs> उसमें शामिल हो जाएंगे। आ, आप क्या समझते हैं ऐसे लोग?
नहीं देखें, पता है क्या है, मैं ये कहता हूँ कि जो सियासी कारकुन होता है ना किसी भी पार्टी का, वो बड़ा कीमती असासा होता है।
बिल्कुल।
लेकिन होता क्या है कि जो है वो बेशतर सियासी जमातें करती ये हैं कि जो है ना वो टिकट देने के लिए कि भाई वो कितने पैसे देगा, वो जो है वो अपनी कंपेन चलाने के लिए कितना खर्च कर सकता है।
हम्म बिल्कुल। अच्छा, यहाँ पे ये भी तो होता है ना, खरीदो फरोख्त भी होने लगती है इलेक्शन से पहले।
और हाँ जी जी, उसकी बुनियाद के ऊपर जो इलेक्टेबल हैं उनको पार्टी में शामिल कर लिया जाता है।
हाँ।
इन वक्त के ऊपर जो पैराशूटर हैं वो आकर जो है वो यानी उनको जो है वो टिकट जो है वो दे दिया जाता है।
हम्म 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 हम्म
और फिर वो लाज़िम बात है पैसे जो है वो खर्च करके आते हैं तो फिर वो पैसे बनाते हैं।
बिल्कुल।
मैं इसीलिए ये कह रहा था कि यहाँ पर उन पार्टियों को, उन लोगों को मौका मिलना चाहिए जो मुतवस्सत तबके से हों, अवाम से हों, अवाम ही के अंदर हों और उनका एक माजी हो, बैकग्राउंड हो कि उन्होंने बग़ैर इक़्तिदार के जो है किस तरह से अवाम की खिदमत की। लोगों के सामने होते हैं ऐसे लोग जो है ना, सियासी कारकुन जो है वो हर इलाके के अंदर और हर शहर के अंदर जो है वो लोगों के सामने होते हैं, नुमाया होते हैं।
हम्म
लेकिन होता क्या है कि वो कुर्बानियाँ दे रहे होते हैं, वो जद्दोजहद कर रहे होते हैं, वो मारे खा रहे होते हैं, वो जो है जेलों में जा रहे होते हैं, और जब इक़्तिदार का वक्त आता है तो वो जो है ना वो काने नमक में नमक बनने वाला जो है ना वो आगे आ जाता है अपने पैसे और अपनी दौलत की बुनियाद के ऊपर, और फिर जो है वो वो कहता है कि मैं अगर जो है बीस लाख रुपए खर्च करके आया हूँ तो कम से कम पचास लाख रुपए तो मुझे कमाने चाहिए।
सही। हम्म हम्म। सही बात है, प्रॉफिट तो होना चाहिए थोड़ा बहुत।
हमारे मुल्क की सियासत का ये जो पहलू है ना, ये बड़ा तारीख है, बड़ा जो है वो अजियतनाक है और इसके ऊपर सियासी पार्टियों को तवज्जो देना चाहिए और कम अज़ कम उन पार्टियों को जो मुतवस्सित तबके की का दावा करती हैं, नुमाइंदगी का दावा करती हैं, ये उनका काम है। और देखें जमात इस्लामी इस हवाले से आप देखें उनकी एक या दो सीटें होती हैं कहीं नेशनल असेंबली में, कहीं सेनेट में, लेकिन उनकी आप कारकर्दगी देखें, उनका आप वहाँ पर जो है वो मुख्तलिफ इश्यूज़ के ऊपर जो है उनका मौक़िफ़ देखें कि जानदार मौक़िफ़ होता है, स्टैंड करते हैं।
हम्म हम्म।
ये नहीं होता कि जो है वो जो है वो एक रॉ के अंदर बह जाएं। मिसाल के तौर पे जब यहाँ पर जो है किसी एक्सटेंशन की बात आती है तो सारी की सारी पार्टियां, चाहे वो हिज़्ब इक़्तिदार हो या हिज़्ब इख्तिलाफ़ हो, मिलकर वो एक्सटेंशन के लिए जो है वो जो है वो वोट दे रही होती हैं, अलावा जमात इस्लामी के।
हम्म। सही।
तो ये ये जो क्वालिटी है ना, मैं समझता हूँ कि इस वक्त भी आप देखें कि जमात इस्लामी ने खिदमत के ज़रिए अपना लोहा मनवाया है।
सही।
और जो जमात इस्लामी का जो ये खिदमत खल्क का जो इदारा है, अल खिदमत जो है, और ये खिदमत खल्क फाउंडेशन जो है, इसने आप देखें कि अब इसने तो पाकिस्तान से निकल कर बाहर भी अपना किरदार अदा किया है।
जी। हम्म हम्म। जी बिल्कुल।
तुर्की का दलदला हो या अब ये फ़लस्तीन के अंदर हो, तो वो मिस्र और तुर्की की एन जी ओज़ के ज़रिए से, वहाँ की तंजीमों के ज़रिए से वो वहाँ तक इमदाद पहुँचा रही हैं, यहाँ जमा कर रही हैं और पहुँचाना भी शुरू कर दिया और पूरे तरीके से यहाँ से वहाँ तक एक चेन बनाई है।
हम्म।
और यहाँ पर भी आप देखें कि उन्होंने बिला तखसीस रंग व नस्ल और मज़हब चर्च के अंदर भी जाकर जो है वो काम करवा रहे हैं।
जी बिल्कुल, ये तो है खैर।
वो जो कोरोना के अंदर भी उन्होंने जिस तरह से किरदार अदा किया वो भी सबके सामने।
इस चीज़ में तो ज़ाहिर है सारी बिल्कुल।
अभी जैसा मैंने कहा कि इख्तियार नहीं है, लेकिन उसके बावजूद हिदायतुर रहमान बलोच जो है वो आप देखें कि ग्वादर के मछेरों के लिए किस तरह से जो है वो जद्दोजहद कर रहा है। नईमुर रहमान कराची शहर के लिए, यहाँ के लोगों के लिए किस तरह से जद्दोजहद कर रहा है।
सही।
सेनेटर मुश्ताक हैं, वो ऐवान के अंदर किस तरह से अपना रोल अदा कर रहे हैं।
हम्म।
तो ये इस तरह के जो लोग हैं ना, ये अगर आगे आएंगे, इनको मौका मिलेगा, तो वाक़अतन इस मुल्क के अंदर भी जब वो बग़ैर इक़्तिदार के और बग़ैर हुकूमत के अपोजिशन में रहते हुए जो है वो जब ये सब कुछ अपनी पार्टी की बुनियाद पर इस सारे काम को कर रहे हैं, तो इनको मौका मिलेगा तो ये इस मुल्क की तकदीर भी बदल सकते हैं।
हम्म हम्म।
और इस तरह के लोगों को आगे आना चाहिए, इस तरह की पार्टियों का आगे आना चाहिए। और मुझे लगता है कि अब ये जो आइंदा इलेक्शन, अभी तो वैसे तो उसकी डेट अभी भी फाइनल नहीं है, और दो जो पार्टियां, हाँ जो दो पार्टियां जो हैं वो यानी नून ने भी और फजल रहमान साहब ने भी इलेक्शन को आगे बढ़ाने की बात की है, और जो है वो दीगर पार्टियां जो है उसकी मुखालफत भी कर रही हैं, लेकिन लगता यह है कि ये थोड़ा तो आगे जाएगा ना, जो नज़र आ रहा है कि ये जनवरी के अंदर जो है वो शायद ना उससे और थोड़ा सा आगे जाए।
मेरे ख्याल से जनवरी के एंड में ही अ, कहा जा रहा है ना, इलेक्शंस एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेड है। हम्म। अच्छा। आगे।
तो उस इलेक्शन के अंदर मैं ये समझता हूँ कि अब इनकी जो कारकर्दगी है खिदमत के हवाले से, तो शायद जमात इस्लामी का रोल जो है इस मुल्क के अंदर बढ़े, कुछ इसके अंदर जो है वो इजाफ़ा हो। तो आप देखिएगा कि ऐवानों के अंदर भी और कारकर्दगी के हवाले से भी आपके सामने सूरत हाल आएगी। अच्छा, जो लोग हमेशा इख्तिदार में रहे हों, कोई भी दौर हो उनके साथ शामिल हो जाए और कि कोई भी हुकूमत उनके साथ शामिल हो जाए और बाद में जब वक्त गुजर जाए तो फिर जो है वो फाइलें पटक रहे हों, बोल रहे हों कि हमें इख्तियार नहीं मिला, हमें मौका नहीं मिला, हम हमारे पास जो है वो यानी वसाइल नहीं थे।
सही। हम्म।
तो फिर जो है वो आप शिकायत कर रहे होते हैं कि आपके ख़िलाफ़ ऑपरेशन हो गया, ये हो गया, वो हो गया।
हाँ हाँ।
मैं तो क्या ये रहा हूँ ना कि जो आप देखें सिंध के जो शहरी इलाके थे, यहाँ पर तालीम थी, यहाँ पर सेहत थी, यहाँ के लोग जो है वो मेरिट के ऊपर आगे थे।
जी। हम्म।
आज सब कुछ तबाह है आज।
हम्म। नहीं, बिल्कुल इस चीज़ से तो हम सभी इत्तेफाक करेंगे।
हाँ, तो अब इसका जिम्मेदार कौन है? जो यहाँ के स्टेक होल्डर हैं वही सारे जिम्मेदार हैं ना।
बिल्कुल सही, लेकिन
उनको ही अपनी सिमत को दुरुस्त करना है, उनको ही मामलात को ठीक करना है, उनको ही इस तरह से जो है वो यानी लेके चलना है अपने अंदर और बाहर के मामलात को भी, कि जिसके नतीजे में यहाँ के आवाम को कोई रिलीफ मिले, कोई जो है यहाँ पर जो है बेहतरी आए, इस मुल्क के अंदर बेहतरी आए, इस शहर के अंदर बेहतरी आए, इस सूबे के अंदर बेहतरी आए।
सही बात है। बिल्कुल ठीक। बिल्कुल।
तो उसके लिए जो है वो अगर जो है ये हम ही किरदार अदा नहीं करेंगे, हमारी पार्टियाँ ही किरदार अदा नहीं करेंगी, तो फिर कौन करेगा?
ठीक है।
भाई एम के एम के एम का
तो तो
मैं
किरदार तो
तो
मैं मैं मैं
सामने हाँ जी
हाँ
बिल्कुल सुल्तान साहब के साथ पास आऊंगी।
देखिए एम के एम का किरदार तो देखिए मैं इस हवाले से मैं आपको बताऊं जो
हाँ
अच्छा नहीं सर, मैं ज़फ़र साहब जो है वो कहते हैं कि वो जो इलेक्शन है हो सकता है कि इसमें जो है जमात इस्लामी जो है आ, हो सकता है वो खुलकर सामने आ जाए, हो सकता है कि वो भी इख्तिदार का हिस्सा बन जाए।
बात चल रही है,
तो सर जिस तरह से आप लोगों ने बल्दियात में इनको मौका दिया था, तो क्या आइंदा आने वाले इलेक्शन में भी इनको मौका देने वाले हैं?
जो उसकी खिदमत का जो
देखिए ये तो जमात इस्लामी मैं अभी बताया था ना कि दूसरी सियासी जमात को भी और अपना एम के एम से सीखना चाहिए कि जिस तरह आम नौजवानों को लोगों को लेकर आई है, तो सबसे ज़्यादा मुतासर हमारे प्रोग्राम से जमात इस्लामी हुई है, क्योंकि सारी ज़िंदगी जो जमात इस्लामी इस्लाम का रोना रोती रही और नौजवानों को शहीद करवाती रही और वहाँ इस्लाम के नाम पे वोट लेती रही और चंदे लेती रही।
जी। सही। सही। हम्म हम्म। हम्म।
आज जमात इस्लामी का यह हाल हो गया है कि जमात इस्लामी का पूरा पूरा प्रोग्राम इस वक्त, और ख़ास तौर पर जो कराची में जमात इस्लामी है, पाकिस्तान में इनका प्रोग्राम कुछ और है और कराची में इनका प्रोग्राम वो है जो एम के एम का प्रोग्राम था कि कराची के जो हकूक़ हैं, जो उसके मसाइल हैं, उनको हल किया जाए।
हम्म। जी। ठीक है।
और इसको जमात इस्लामी ने सबसे ज़्यादा हमारे प्रोग्राम को जो है वो अडॉप्ट किया है। हम उनके भी शुक्रगुजार हैं कि चलो उन्होंने कम से कम एक अच्छा काम तो किया।
सही।
अच्छा, जमात इस्लामी की खिदमात जिसका मेरे भाई जिक्र करते हैं वो ये है कि आप सिर्फ एक्सपर्ट हो गए हैं सिर्फ बैनर लगाने में।
हर हफ्ते एक नया बैनर और कई करोड़ रुपए का खर्चा, यानी कि आवाम से चंदा होता है कश्मीर के नाम पे, आवाम से के खाले जमा होती है इस्लाम के नाम पे, और आवाम से अब चंदा हो रहा है फ़लस्तीन के नाम पे, और वो सारा का सारा पैसा जो है वो लग जाता है बैनर्स पे।
हम्म।
आप जब कराची में चल रहे हो, सर उठा के देख रहे होते हैं किसी भी ब्रिज के ऊपर, किसी खंभे के ऊपर, तो इतना खूबसूरत नज़ारा, खूबसूरत खूबसूरत नारे लिखे हुए होते हैं जिसमें कराची को सही करो और कराची खूबसूरत।
<laughs>
और लेकिन जब कराची आप नज़रें झुकाते हैं और नीचे रोड की तरफ देखते हैं तो कराची टूटा हुआ नज़र आता है। जो हमारे जो अदवार गुजरे हैं बल्दियात के, फारूक सत्तार का ज़माना था, कराची तब्दील हो गया था, कराची खूबसूरत हो गया था, कराची में बेहतरीन चौरंगियाँ बनाई गई थी।
जी।
फिर मुस्तफ़ा कमाल का आया जिसमें दुनिया के चंद बड़े मेयर में उसका शुमार हो रहा था, और वसीम अख्तर को फंड नहीं देगा, उसके बाद जो भी हो सका उसने कोशिश की कि इसको बल्दिया चलाए, तो उसको डेढ़ अरब रुपया दिया जा रहा था पूरे साल में बल्दिया चलाने के लिए, साढ़े इक्कीस अरब रुपये दिए जा रहे थे, उन्नीस उन्नीस अरब रुपया, जिसमें से साढ़े उन्नीस अरब रुपया उसमें से सिर्फ तनख्वाहें थी।
हम्म हम्म। सही।
तो ये कराची शहर तीन करोड़ लोगों का शहर जिसको दिया जा रहा था, जमात इस्लामी ने कभी आवाज़ नहीं उठाई उस मेयर के लिए कि उसको फंड दिया जाए, ताकि वो मेयर के लिए आवाज़ थोड़ी थी, एम क्यू एम के लिए आवाज़ थोड़ी होती, वो तो शहर के लिए होती।
हम्म हम्म। हम्म। कराची की शहर के लिए सही बात है।
लेकिन जमात इस्लामी का किरदार सबके सामने है। हम कहते हैं चलो भाई इसी बहाने अब ये कराची की आवाज़ तो उठा रहे हैं हमारी हमारी बुग़्ज़ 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 में।
हम्म।
नहीं, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ खालिद साहब का कि खालिद साहब जो है वो जमात इस्लामी के काम की और उसकी तारीफ़ कर रहे हैं।
दो सौ दो से दो से मैं देखिए मैंने बैनर बैनर्स की, सिर्फ बैनर्स
हाँ
वो क्या वो
की प्रोग्राम तब्दील करने की।
नहीं, ये तो कह रहे हैं ना कि हमारा जो प्रोग्राम था वो इन्होंने ले लिया और कराची के
देखिए मैंने इंटरफेयर,
अडॉप्ट कर लिया। जी
हुकूक की आवाज़
मेरा ख्याल मैंने
जी
उठाई।
इंटरफेयर मैंने इंटरफेयर नहीं किया, मेरा ख्याल है इंटरफेयर
जी
चल कर लें, आप अपनी बात मुकम्मल कर लें, फिर मैं बात
मैंने तो बहुत आपने भी पूरा मौका दिया
जी जी
करता हूँ।
इनको। मैं तो वो बताना चाह रहा हूँ कि कराची के साथ जो हो रहा है, जो
जी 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 जी।
जी
जुल्म सितम हो रहा है इस मुल्क के साथ, जिस तरह मुल्क चल रहा है इस तरह मुल्क नहीं चला करते सबको। हमने तो जमात इस्लामी को जब भी कोई भी इशू आया, सेंसस का इशू आया, वोटर लिस्टों का इशू आया, बल्दियाती इलेक्शन का इशू आया, हम जमात इस्लामी के पास गए, उनके ऑफिस गए हर इशू पे।
जी।
बल्कि अभी फ़लस्तीन के लिए हम जो रैली उसके लिए दावत दे गए, लेकिन कभी भी जमात इस्लामी अपने उससे मफाद से आगे नहीं सोचती है।
हम्म हम्म। सही। अच्छा, बिल्कुल फ़लस्तीन की रैली के हवाले से भी बहुत सारे सवालात उठे थे।
कहीं भी कभी कभी भी उन्होंने हमारी
जी जी।
लेकिन उसके साथ साथ मैं आपको बता रहा हूँ कि जमात इस्लामी जितनी दफ़ा भी आई है कि कराची में एम क्यू एम के जो है वो बाइकाट की बदौलत आई।
सही।
2002 में एम क्यू एम ने बल्दियाती इलेक्शन का बाइकाट किया तो जमात इस्लामी को मौका मिल गया। जो कहते हैं ना बिल्ली के भागों चीका टूटा, वो अभी जो ये इलेक्शन वो हालांकि बुनियादी जो था वो वो मसला था, हम आवाज़ उठा रहे थे कि हल्का बंदियाँ सही हों, वोटर लिस्टें सही हों और जो है वो सेंसस कराया जाए, उसकी बुनियाद पे चीज़ें सही हों तो उसके बाद इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और एक सौ चालीस है जो बल्दियाती इदारों को इस वक्त भी जमात इस्लामी, क्योंकि एक प्रोग्राम में बोला था तो मैंने उनको बताया था कि आप जो यही रोना जो हम इसी इसी चैनल पे हम रोते रहे कि भाई इख्तियार दो, हम आपके पास आते रहे, आपने हमारा साथ नहीं दिया।
हम्म। जी।
आज आप भी वही रोना रो रहे हैं अपने ऑफिसों के लिए, जो इनके बैठने की जगह नहीं है इनके पास, इनके भी उनके पास फंड नहीं है।
जी। हम्म हम्म। जी।
ये रोना रोएंगे चार साल मैंने हमने इनको कहा, इनके घर पे गए थे हम दावत देने कि आप हमारे साथ आए, हमारे पीछे बुला रहे हैं, हमारे साथ मिलकर कोर्ट में जाएँ।
हम्म।
हम असम्बली में सुप्रीम कोर्ट में हमने बल्दियाती इदारों को एक सौ चालीस ए के जो आइन की शिक है अठारहवीं तरमीम के साथ मंजूर हुई थी, उसके तहत इख्तियार दिलवाए।
जी जी। सही।
लेकिन गो के हमारे पटिशन के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने अल्हम्दुलिल्लाह इख्तियार दिए, सिंध हुकूमत ने नहीं दिए। लेकिन उसके लिए हम इनके पास गए कि जब इलेक्शन कराएंगे, हम मुतालबा करें जब इलेक्शन हो कि जब वोट हल्के सही हो जाए, हल्का बंदियाँ कराची की नुमाइंदगी सही से हो जाए, जहाँ की वोटर लिस्ट में गड़बड़ है वो सही हो जाए, और एक सौ चालीस ए के तहत इख्तियार में फिर बल्दियात में जाए। लेकिन उन्होंने हमारी बात नहीं मानी।
ठीक।
एम क्यू एम ने उसूली तौर पर बल्दियात, यानी कि इसका मतलब है हमें इख्तिदार का अगर शौक़ होता तो हम बाइकाट नहीं करते। दो बल्दियाती इलेक्शन जिस शहर के आप स्टेक होल्डर हैं, पूरी दुनिया आपका बदतरीन दुश्मन भी ये मानता है कि स्टेक होल्डर इस शहर के एम क्यू एम है।
सही। ठीक है।
अगर बिलावल भी कहते हैं तो वो भी एम क्यू एम का नाम लेता है, अगर नवाज शरीफ कहते हैं तो वो भी एम क्यू, इमरान खान कहते हैं तो वो भी एम क्यू एम, जमात इस्लामी भी एम क्यू एम ही का नाम लेती है, उनको पता है कि इसके स्टेक होल्डर वो है।
सही। हम्म हम्म।
लेकिन हमने दोनों बल्दियाती इलेक्शन का बाइकाट किया सिर्फ उसूलों की खातिर।
ठीक है। सही।
तो, तो इसका मतलब हमें इख्तिदार की नहीं, हमें अपने शहर की, अपने लोगों की, अब अपने अवाम की फ़िक्र है।
ठीक है। सही है।
देखें
सही है, हम अपने इख्तिदार को कुर्बान
सर
देखें
करना जानते हैं, ठीक है ना।
लास्ट मिनट है, जल्दी।
हाँ,
देखें, मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि अब पुलों के नीचे से बहुत पानी गुजर गया, यहाँ की आवाम भी इस बात से वाकिफ़ हो गई।
<coughs> ठीक है। जी।
आप देखें, ये कह रहे थे कि जमात इस्लामी हमारे एजेंडे पे काम कर रही है और कराची के हुकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद कर रही है।
जी। हम्म।
मैं इस पे खालिद साहब का जो राब्ता कमेटी के मेंबर है, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने इस बात को तस्लीम तो किया।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
दूसरी तरफ आप ये देखें कि जो बात मैं कर रहा हूँ कि पुलों के नीचे से पानी बहुत सारा गुजर चुका, वक्त बदल गया है। फ़लस्तीन के ऊपर जो जमात इस्लामी ने यहाँ पर जो रैली की, वो अकेले उसने जो है वो लाखों की जो है वो रैली की।
ठीक है। सही।
एम क्यू एम वो भी जैसे ये कह रहे थे कि जमात इस्लामी हमारे एजेंडे पे आई है, ये भी इन्होंने भी उस पर आए और अच्छा है कि इन्होंने फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाई, लेकिन उसके अंदर इन्होंने सबको पता नहीं किस किस को दावत दी, दूसरों के अच्छा हाज़िरी,
हाँ। अच्छा, आप लोगों ने ये भी तो एतराज़ किया था कि अगर एम क्यू एम क्या ही अच्छा होता अगर अपने झंडे न्यूज़ रैली में लेकर आती,
हाँ इसलिए कि आप देखें ना कि दूसरों के झंडे ज़्यादा थे, ज़्यादा अच्छा रहता, उसके नतीजे में उसके नतीजे में नहीं इनका मामला एक ढक जाता।
सिर्फ फलस्तीन के झंडे होते तो ज़्यादा अच्छा रहता। ये भी सर बात एतराज़ किया जाता है।
यानी ये है कि ये इन्होंने सबको जमा करके रैली की, उसके बावजूद भी उसके बावजूद भी वो जमात इस्लामी जितनी हाज़िरी नहीं थी और उसमें भी एम क्यू एम की हाज़िरी और
ठीक, मतलब आपके कहने का मकसद ये है कि उसमें ज़्यादातर एम क्यू एम के नहीं थे, बाकी और लोगों के।
इसका मैं जवाब ज़रा सही, मुझे मौका दीजिए।
झंडे कम थे और उसके अंदर जो है वो दूसरी पार्टियों के जो है वो झंडे ज़्यादा थे और उसके ऊपर लोगों ने कहा ये तो यानी यानी ये एम क्यू एम की रैली है और जिसका यानी ये हाल है हाज़िरी का, और उस हाज़िरी के अंदर भी दूसरों की हाज़िरी और झंडे ज़्यादा हैं और इनके कम हैं।
जी। सही। हम्म।
तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जमात इस्लामी तो उससे पहले ही, चाहे फ़लस्तीन का मामला हो, चाहे कराची के हुकूक का मामला हो, चाहे मुल्क के अंदर मुल्क की जो सियासत है इसके अंदर करप्शन और इसके अंदर जो है वो मेरिट के हवाले से बात करने का मामला हो, तो जमात इस्लामी तो हर हर जगह मौजूद है।
हम्म। सही। ठीक है।
जमात इस्लामी तो हर उसके लिए आवाज़ उठा रही है।
ठीक है ठीक है खालिद साहब।
देखिए, एक तो ये फ़लस्तीन का मसला है, ये हमारे दिलों का मसला है, हमारे ईमान का मसला है।
ठीक है। हम्म हम्म।
इस पर हम कोई सियासत नहीं करना चाहते, ना सियासी बयान देना चाहते।
अच्छी बात।
जमात इस्लामी ने रैली की, बहुत अच्छा किया और अच्छी रैली थी, हम ये नहीं कह रहे कि बुरी रैली थी हर, लेकिन एम क्यू एम का जो इस पर थीम था ना, जो सोच थी, वो बिल्कुल डिफरेंट थी।
हम्म। बिल्कुल। मसला
अच्छा, हमने जमात इस्लामी को इजाज़त दी, पीपल्स पार्टी, पीटीआई, नून, हर चलो हमारा इसमें ये ऐलान था कि ये हम सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहे हैं, अपने फ़लस्तीनी भाइयों और हमास के भाइयों की खालिसतन उनको अपनी यकजहती दिखाने के लिए करना है कि इसमें कोई सियासी, एक सियासी जमात नहीं।
सबको दी थी। जी जी बिल्कुल। ठीक है। ठीक है। सही।
तो हमने हर सियासी जमात को खुद दावत दी थी कि अपने झंडे लेके आए। हम हमारे जितने भी दावत वो है उसमें जो जितने भी हमारे लोग गए लीडरशिप, हमने बाकायदा उनसे कहा कि आप अपने झंडे लेके आइए, और हमने अपने झंडे खुद जानबूझ के कम रखे कि कोई ये ना कहे कि एम क्यू एम ने सियासत करने की कोशिश की है।
हम्म हम्म। ठीक है। ठीक।
इसमें हमने हमारा, क्योंकि हमने सिर्फ अल्लाह को रज़ा करने, क्योंकि हमारे फ़लस्तीनी भाइयों पे तो पिछहत्तर सालों से मुसलसल जो जुल्म सितम हो रहा है और इस वक्त जो सूरत हाल है, इसमें हमने बिल्कुल ईमानदारी से बता रहा हूँ, बड़ी हंगामी तौर पे हमने इसको मीटिंग करके, हमारा तो जलसा चल रहा था वहाँ पे औरंगी, उसके हमने वहाँ पे जैसे ही कैफियत सामने आई, हमने वहीं मीटिंग की और ये तय किया हम इसको और सब सियासी जमातों को करेंगे और सबको दावत देंगे कि वो अपने झंडे लेके आए।
सही बात है, बिल्कुल बिल्कुल। बहुत बुरी है। हम्म हम्म। जी जी। ठीक। सही है।
इसमें कोई सियासी स्कोरिंग नहीं थी और ना हमारा इरादा था, और क्योंकि दिलों का हाल तो अल्लाह जानता है और हम सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहे थे और हम चाहते हैं इस मामले में कोई सियासत न करे, सब मिल के, सब मिल, हमने जमात को भी दावत दी थी, हर सियासी जमात को दावत दी थी कि वो, हाँ, लेकिन हमने जमात को कहा कि वो उनका अपना होगा सोच, हम उसको भी उनको देखो जो आया उसका भी शुक्रिया क्योंकि हमने अल्लाह के लिए किया था, और जो नहीं आया उनका भी शुक्रिया।
सही बात है, बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है ठीक है। ठीक है, लेकिन जमात नहीं पहुंची थी। ठीक है। ठीक है, जो नहीं आए उनका भी शुक्रिया।
हम इस, इस पर किसी को इल्ज़ाम नहीं देना चाहते।
ठीक है, बहुत सर आपका, आप लोगों का भी शुक्रिया, आप लोगों ने अपना टाइम दिया।
हाँ हाँ, हम इल्ज़ाम नहीं देना चाहते।
ज़फ़र साहब आपका शुक्रिया, खालिद हुसैन साहब आपका बहुत शुक्रिया, आप लोग अपने कीमती वक्त से वक्त निकाल कर आए, आप लोगों ने जो है प्रोग्राम में गुफ्तगू की। उम्मीद करती हूँ नाज़रीन का हमारा प्रोग्राम अच्छा लगा। इसी के साथ अपनी मेज़बान अदा होते इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।